So we are going to study <clears throat> gravitational field due to uniformly distributed mass system and uh, उसमें से हम लोग जो पहला एग्जांपल लेने वाले हैं वो है gravitational field due to gravitational field due to uniform hollow sphere. Okay, uniform hollow sphere. तो हम लोग इसको डायरेक्टली करेंगे। मान लो ये हमारा एक स्फेयर है, ठीक है, जिसकी रेडियस क्या है, कैपिटल आर है, और हमें इसके कारण फील्ड निकालना है। तो हम इसमें अलग-अलग केस ले सकते हैं। केस वन, ठीक है, पहले केस में हम ये मान सकते हैं कि हमको जहाँ पर फील्ड निकालना है वो पोजीशन जो है वो इससे बाहर है, ठीक है, तो सॉरी इनसाइड है, तो आर लेस देन आर है ना, ये वाला केस कौन सा हो गया, इनसाइड, ठीक है। तो इस सिचुएशन में आपका जो फील्ड होता है वो क्या होता है, जीरो होता है। इसके अंदर फील्ड क्या है, जीरो है। फिर हम केस ले सकते हैं केस टू, है ना, आर इक्वल टू आर यानी सरफेस, ठीक है, सरफेस पर अगर आप लेते हो तो आपको जो फील्ड मिलेगा वो कितना मिलेगा, G capital M upon R square, ठीक है। और केस थ्री, केस थ्री अगर लेते हो जिसमें कि आर ग्रेटर देन आर मानते हो, यानी आउटसाइड हो गया, ठीक है। जब आप आउटसाइड जाते हो तो फील्ड का जो फॉर्मूला है वो हो जाता है G M by R, sorry G M by small R square, ठीक है। तो ये तीन केसेस आपको मिलते हैं इनसाइड, सरफेस और आउटसाइड के लिए। अगर आप इसका, इसके फील्ड का वेरिएशन देखना चाहते हो, एक ग्राफ ड्रॉ करना चाहते हो, तो आप एक ग्राफ ड्रॉ कर सकते हो इनके बीच में, किसके किसके बीच में, फील्ड और आर के बीच में। तो आपने क्या देखा बेटा, up to R equals to R तक है ना, जीरो था, और आर के बाद आर के ऊपर क्या था, ठीक है, यहाँ पर कितना था? Capital G M by capital R square, और इसके बाद क्या हो रहा था? Inversely proportional to R square. तो ये इस तरीके से इन्फिनिटी तक चला जाएगा। इधर क्या है? G M by small R square. तो ये हो गया gravitational field due to uniform hollow sphere. आ रही मेरी बात समझ में? यूनिफॉर्म हॉलो स्फेयर के लिए इस तरीके से हो जाएगा। क्लियर? यहाँ से यहाँ तक क्या है बेटा? जीरो है, तो हम इसको डॉटेड मतलब नहीं है, हार्ड मतलब है, ठीक है। तो यहाँ तक आपका फील्ड क्या था? जीरो था। कहाँ तक? सरफेस तक। तो ये हो गया gravitational field due to uniform hollow sphere. Next आगे बढ़ते सेकेंड, सेकेंड जो हमारा केस ये है, सिचुएशन है, अगर हम सॉलिड स्फीयर ले लें, ठीक है, gravitational field due to gravitational field due to solid sphere, solid sphere, ठीक है। तो इस पर क्या हो गया बेटा? सॉलिड स्फीयर है तो ये पूरा क्या है? भरा हुआ है, ठीक है, सॉलिड है इस पर। अब इसका जो रेडियस है वो कितना है? कैपिटल आर है, और इसका टोटल मास मान लो कैपिटल एम है। अगेन इसमें भी हम क्या कर सकते हैं बेटा? तीन केस ले सकते हैं, ठीक है। केस वन, पहले आर लेस देन आर के लिए, मतलब क्या हो गया ये? इन साइड, ठीक है। इन साइड के लिए फील्ड जो है आपका आता है G capital M small R upon capital R square, sorry capital R cube, ठीक है। Capital G capital M small R upon capital R cube, ये होता है फील्ड का फॉर्मूला। हाँ, इस पर आप कहाँ निकाल रहे हो? मान इन साइड में हो, यहाँ कहीं पे हो, ठीक है। तो ये डिस्टेंस जो है आप क्या मान सकते हो? स्मॉल आर मान सकते हो, ठीक है, स्मॉल आर, ओके। अब देखो ये हो गया इन साइड के लिए। अब केस टू, Case two, R equal to R यानी सरफेस के लिए। तो सरफेस पे क्या हो जाता है आपको देखो, इसी फॉर्मूले में सरफेस पे जाओगे तो ये वाला जो आर है वो कितना हो जाएगा, कैपिटल आर हो जाएगा। तो एक आर कट जाएगा बेटा और बच जाएगा क्या, E equals to G M by capital R square, ठीक है, capital G capital M by R square, ये सेकेंड हो गया। Third case, case three, case three outside point, R greater than R के लिए, हाँ ये आउटसाइड हो गया, आउटसाइड हो गया ना, तो फिर आपका फॉर्मूला क्या होता है, E capital G capital M upon small R square, ठीक है, ऐसा हो जाएगा, capital G capital M upon small R square. देखो कभी भी एक चीज आप याद रखना, नोट करके लिखा देता हूं, अगर यूनिफॉर्म मास डिस्ट्रीब्यूशन हो, if uniform mass distribution, uniform mass distribution and position where field is to be calculated, field is to be calculated lies outside, then the whole mass can be considered, considered as point mass concentrated at, concentrated at its geometrical center, geometrical center. अगर आपका जो मास डिस्ट्रीब्यूशन है वो यूनिफॉर्म है और आपको जिस पोजीशन पर फील्ड निकालना है वो बाहर है, आउटसाइड है, तो ऐसे सिचुएशन में आप उस पूरे मास को क्या कर सकते हो, एक पॉइंट जो उसका ज्योमेट्रिकल सेंटर है वहां पर कॉन्सेंट्रेटेड मान सकते हो। तो जब मैं बाहर निकाल रहा हूँ ना या सरफेस पे निकाल रहा हूँ, यहाँ पर मुझे निकालना है आर पर, ठीक है, तो मैं इसको क्या मान लूंगा, पॉइंट मास मान लूंगा। पॉइंट मास के लिए हमने पढ़ा है जी एम अपॉन क्या होता है, आर स्क्वायर, तो ये सीधा हो गया G M upon R square, ठीक है। तो जब आउटसाइड पॉइंट है तो कुछ टेंशन ही नहीं है, आपको सिंपल क्या कर लेना है, उसको एक पॉइंट मास मान लेना है, समझ गए। तो चलो अगर हमने इसका ये बनाया, इसके फ़ील्ड का वेरिएशन देखा तो क्या होता है? इस तरफ़ हमने ले लिया फ़ील्ड को और इस तरफ़ हमने ले लिया आर को। तो और ये ले लिया मैंने आर इक्वल्स टू आर, ये क्या है? आर इक्वल्स टू ज़ीरो और ये क्या है? R equals to infinity, r tends to infinity. तो आपने क्या देखा बेटा? आर इक्वल्स टू आर तक है ना, सेंटर से लेकर के रेडियस तक क्या था, मतलब इनसाइड इनसाइड पॉइंट होगा। और इनसाइड पॉइंट में हमने ई बराबर क्या देखा? Capital G capital M small r upon r cube, ऐसा देखा। तो ई और आर के बीच में देखो कैसा रिलेशन है, इनवर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है तो क्या होता है बेटा, स्ट्रेट लाइन हो जाता है, ठीक है। तो ये जो है यहाँ से लेकर के यहाँ तक क्या रहेगा, स्ट्रेट लाइन रहेगा। जब आप r equals to are पर पहुँच गए तो बेटा आपका कितना हो गया फिर, capital G capital M upon r square हो गया था, है ना, सरफेस पर, क्योंकि उस समय आर आपको क्या रखना होता है, कैपिटल आर रखना पड़ता है। तो यहाँ तक इस एरिया में क्या थे आप, G M R upon r cube था। इसके बाद यहाँ पर क्या हो गया, G M by r square, और एबव are क्या था बेटा, एबव कैपिटल आर क्या था, है ना, G M by small r square. ये बढ़ेगा तो फ़ील्ड क्या होगा, घटेगा। तो आपका इधर का जो ग्राफ है वो कैसा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, है ना। तो ये हो गया फ़ील्ड का variation with distance from the centre in case of solid sphere. Clear है मेरी बात बेटे, अच्छे से समझ में आ रहा है। इसी तरीके से अगर हमने थर्ड ले लिया, gravitational field due to gravitational field due to uniform circular ring, uniform circular ring, तो क्या होता है इसके लिए, ये मान लो हमारा रिंग हो गया, ये इसका सेंटर है, इसका रेडियस मान लो कैपिटल आर है, और इसके एक्सिस पर यहाँ मुझे फ़ील्ड निकालना है जो कि इससे कितनी दूरी पर है, आ, समझो कि एक्स डिस्टेंस पे है, ठीक है। तो यहाँ पर जो इस पर टोटल मास सपोज़ हमने कैपिटल एम डाल रखा है, तो इस पर जो टोटल फ़ील्ड आएगा, मतलब एक्सिस पे जो फ़ील्ड आएगा इस पॉइंट पे, उसका फॉर्मूला क्या होता है बेटा, Capital G capital M X upon R square plus X square का पावर थ्री बाई टू, ठीक है? Capital G capital M into X upon capital R square plus X square का पावर थ्री बाई टू, ये होता है आपका फ़ील्ड का फॉर्मूला एक्सिस पोजीशन पर, एक्सिस पर। आगे बात समझ में क्लियर है मेरी बात? अब देखो बेटा, अगर आप चाहो कि इसकी जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड की जो वैल्यू है वो डिस्टेंस के साथ कैसे चेंज हो रही है, इसका मैक्सिमम वैल्यू कहाँ मिलेगी, तो याद रखें इसका मैक्सिमम वैल्यू आपको पता है मैक्सिमम मिनिमम ढूँढने के लिए क्या करना पड़ता है, एक बार डिफरेंशिएट करते हो इक्वल टू ज़ीरो करते हो, तो आप जब ऐसा करोगे तो आपको क्या मिलेगा, x इक्वल्स टू मिलेगा plus minus R by root two, यानी जब आप किसी भी तरफ़ x बराबर r by root two यानी रेडियस का divided by root two times place पर चले जाओगे तो वहाँ पर आपकी जो फ़ील्ड है वो क्या हो जाएगी, मैक्सिमम हो जाएगी। ठीक है, क्लियर है मेरी बात? और जब आपको मैक्सिमम वैल्यू चाहिए तो आप इस x की वैल्यू को फॉर्मूले में पुट कर दो, हाँ इसकी वैल्यू को फॉर्मूले में पुट कर दो, ठीक है, तो फिर आपका जो ये आएगा मैक्सिमम वैल्यू आएगी इसकी ई मैक्स, ठीक है, ये कितना होगा बेटा, ये हो जाएगा आपका, आप सॉल्व सॉल्व कर सकते हो, यहाँ पर आर बाई रूट टू की वैल्यू यहाँ पे और यहाँ पर पुट कर सकते हो, तो ये आपको निकल करके आएगा बेटा twice of capital G capital M upon three root three, three root three capital R square, ठीक है, ये होता है आपका मैक्सिमम फ़ील्ड, किसकी वजह से, रिंग की वजह से। कहाँ होगा ये, कहाँ होगा, तो भैया जब x equals to plus minus R by root two होगा। अब अगर हमने इसका, इसका फ़ील्ड का वेरिएशन दिखाना चाहा E और आर के साथ, तो आपने जैसा कि देखा कि आर बाय रूट टू पर इसकी वैल्यू क्या हो जाती है, मैक्सिमम हो जाती है, एंड then फिर से क्या होगा, सॉरी, इसकी वैल्यू इस तरीके से यहाँ पे मैक्सिमम होगी और then फिर से ये इन्फिनिटी पे जाके जीरो हो जाएगा, ठीक है, इन्फिनिटी पे जाके क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इस तरीके से इसका फ़ील्ड का वेरिएशन होता है, आ, क्या बोलते हैं, रिंग मास का, ठीक है, रिंग मास का। वेल चलो।
इसके बाद हम लोग पढ़ते हैं ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन। ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन तो जैसा कि बोला गया है कि ब्रह्मांड में कोई भी दो ऑब्जेक्ट है वो एक दूसरे को क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। वैसे ही अगर उसमें से एक जो है वो क्या हो गया, हमारा अर्थ हो गया, और बाकी कोई दूसरी चीज हो गई, ठीक है, बाकी कोई दूसरी चीज हो गई, जैसे कि एक बॉल हो, ठीक है, जैसे कि एक बॉल हो। तो बेटा अर्थ क्या करेगा, इसके ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स लगाएगा, है ना, एफ लगाएगा। जनरली हम मान के चलते हैं कि चलो ये क्लोज टू अर्थ है, क्योंकि अर्थ का रेडियस बहुत ज्यादा होता है। अर्थ का रेडियस होता है बेटा, radius of earth 6.4 into ten raise to six metre या फिर 6400 किलोमीटर। तो देख रहे हो कि इसका रेडियस क्या है, काफी ज्यादा है। तो अगर इसका थोड़ा बहुत हाइट होगा भी तो उसको आप निग्लेक्ट कर सकते हो। तो इस पर क्या हो रहा है, ग्रेविटी, अर्थ की ग्रेविटी लग रही है, है ना, फोर्स लग रहा है। कितना लग रहा है बेटा, कैपिटल जी कैपिटल एम, और मान लो इस बॉल का मास कितना है, स्मॉल एम, और रेडियस कैपिटल आर का होल स्क्वायर, ठीक है। ऐसा कर दोगे तो इतना इस बॉल के ऊपर फोर्स लग रहा है। आपको पता है बेटा, जब किसी बॉडी पर फोर्स लगता है तो उसका, उसमें एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हो जाता है। तो उस बॉडी का मास क्या है, एम, तो एम इंटू ए हो जाएगा। तो ये और ये कैंसिल हो जा रहा है, ए बराबर क्या आ रहा है, G capital M upon R square, है ना। तो ये जो एक्सेलरेशन इस बॉडी में प्रोड्यूस हुआ वो किसकी वजह से हुआ, तो वो हमारे क्या बोलते हैं, ग्रेविटी की वजह से हुआ, ठीक है। इसलिए इसको हम लोग क्या कह देते हैं, अलग से बोल देते हैं, एक स्पेशल एक्सेलरेशन नाम दे देते हैं इसको, क्या बोलते हैं, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन। तो क्या निकल के आ रहा है ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन का formula, gravitational acceleration small G का फॉर्मूला निकल करके आ रहा है capital G capital M upon R square, जिसमें से मास किसका है बेटा, अर्थ का है, रेडियस किसका है, अर्थ का है, और कैपिटल जी क्या है, वो तो यूनिवर्सल कांस्टेंट है। तो इससे हमें क्या समझ में आता है कि भैया जो एक्सेलरेशन है, ग्रेविटी के कारण एक्सेलरेशन है, वो अलग-अलग प्लानिट पे जाएँगे तो उस प्लानिट का मास अलग हो जाएगा, उस प्लानिट का रेडियस अलग अलग हो जाएगा, तो उस प्लानिट पर स्मॉल जी की वैल्यू भी क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। तो अलग-अलग प्लानिट पर आपके स्मॉल जी की वैल्यू क्या होगी, अलग-अलग होगी, है ना। तो G capital M by R square ये आपका फॉर्मूला हो गया, जनरल फॉर्मूला हो गया ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन का, ठीक है। आगे मेरी बात समझ में? तो this is gravitational acceleration. बाकी सारी चीजें इसके पास एक्सेलरेशन ही तो है, तो एक्सेलरेशन वाला यूनिट, एक्सेलरेशन वाला डायमेंशनल फॉर्मूला, सारी क्वांटिटी चीजें, सारी चीजें वैसी ही होंगी।
डायरेक्शन के बारे में इसकी बात याद रखें कि ये हमेशा क्या होता है, towards the centre of earth होता है, always directed towards the centre of earth, always directed towards the centre of earth होता है। ठीक है, क्लियर है? यानी वर्टिकली डाउनवर्ड होता है, या फिर आप कह सकते हो वर्टिकली डाउनवर्ड। तो ये स्मॉल जी होता है। अब स्मॉल जी जो है वो कई सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करते हैं, ठीक है, कई सारी चीजें हैं जिसके ऊपर ये इसकी वैल्यू डिपेंड करती है। अच्छा, तो सबसे पहले हम अर्थ की बात कर रहे हैं, तो अर्थ पर देख लें इसकी वैल्यू क्या होती है। तो अर्थ पर इसकी वैल्यू जो है क्या हो जाएगा, तो कैपिटल जी की वैल्यू आपको पता ही six point six seven into ten raise to minus eleven है ना। और capital M mass of earth याद रखना बेटा, मास ऑफ अर्थ जो है six into ten raise to twenty four K G होता है, ठीक है। तो six into ten raise to twenty four हो गया, अपॉन रेडियस कितना होता है, अभी अभी मैंने बताया सिक्स पॉइंट फोर या ऐसा, तो six point four into ten raise to six का होल स्क्वायर। जब आप इन सारी चीजों को कैलकुलेट करोगे it will come to be nine point eight metre per second square या फिर अप्रोक्सीमेटली ten metre पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। तो ग्राउंड पर, अर्थ के सरफेस पर इसकी वैल्यू जनरली ये लेके चला जाता है, लेकिन कई सारे फैक्टर्स हैं जिसके ऊपर ये डिपेंड करता है, तो ये क्या हो सकता है, कैंसर, अ, कम ज्यादा भी हो सकता है। अब हमें वही चीज देखना है कि कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिस पर हमारा ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन डिपेंड करता है। Okay, factors affecting gravitational acceleration, ठीक है। तो पहला चीज होता है बेटा, पहला चीज है अल्टीट्यूड और हाइट, अल्टीट्यूड या हाइट। तो क्या होता है बेटा, जी ऑन हाइट अगर आप निकालोगे ना तो ये हो जाता है G on earth surface upon one plus G by sorry one plus R H by R का होल स्क्वायर। ठीक है, क्या हो जाता है, आर एच बाय आर का होल स्क्वायर। या फिर आप इसको ऐसे लिख सकते हो, G on earth surface one plus H सिर्फ लिख लो, height upon R, one plus H by R का होल स्क्वायर, इस तरीके से लिख सकते हो। तो जी ऑन हाइट, हाइट पर जाने पर इसका जो फॉर्मूला है वो कुछ इस तरीके से हो जाता है। क्लियर? अब देखो बेटा क्या हो रहा है, अगर आप ऊपर ऊपर जाओगे, है ना, ऊपर गए तो आपका एच बढ़ गया, एच बढ़ गया तो बेटा ये वाला क्वांटिटी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। ये क्वांटिटी बढ़ने से इसका पूरा डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। इसके बढ़ने से ये क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो क्या समझ में आया कि विथ द हाइट जी क्या होता है, घटता है, है ना, डिक्रीजेस विथ हाइट। तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, विथ एल्टीट्यूड डिक्रीज होता है, तो डिक्रीजेस विथ अल्टीट्यूड। ठीक है, तो ये एक फॉर्मूला हो गया बेटा। अब यहाँ पर आप एक और चीज कर सकते हो, इसको लिख सकते हो G on earth surface into one plus H by R का पावर माइनस टू, ऐसा ऊपर जाएगा तो ऐसा हो जाएगा। अब अगर ये एच बहुत छोटा हो, हाइट जो है ना वो बहुत छोटा हो रेडियस ऑफ अर्थ से, तो ऐसे सिचुएशन में इसकी जो वैल्यू है वो क्या हो जाएगा, बहुत छोटा हो जाएगा, है ना। एच बाय आर का जो रेशियो है वो क्या हो जाएगा, बहुत छोटा हो जाएगा। तो फिर यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, one plus x to the power n, है ना, बाइनोमियल वाला कंसेप्ट लगा सकते हो, जिसमें क्या कंडीशन था कि x की वैल्यू बहुत छोटी होनी चाहिए वन से, तो यहाँ पर वन से बहुत छोटी होगी। तो ऐसे सिचुएशन में आप क्या कर सकते हो, इसमें लगा सकते हो बाइनोमियल। तो क्या होता है बाइनोमियल बेटा, वन प्लस एन एक्स, तो जी ई हो जाएगा one minus two H by R हो जाएगा। ये हो गया जी ऑन हाइट। तो आपके पास दो फॉर्मूले हैं बेटा, एक ये फॉर्मूला और एक ये फॉर्मूला। अब आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि हम सर कब ये वाला फॉर्मूला यूज करें और कब ये वाला फॉर्मूला यूज करें, है ना। तो ध्यान रहे बेटा, छोटी हाइट के लिए ये यूज करेंगे, है ना। ये फॉर्मूला कब यूज करेंगे, स्मॉल हाइट।
Approx up to ten kilometre. Ten kilometre की हाइट तक आप इसको यूज कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर बड़ी हाइट हुई तो फिर ये फॉर्मूला यूज करेंगे, ये मेन फॉर्मूला हुआ फॉर लार्ज हाइट्स, ठीक है। तो कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए कब कहाँ कौन सा यूज करना है। बड़ा चेंज हुआ है ना, तो ऑब्वियसली बड़ा चेंज कब होगा, ज़्यादा ऊपर की हाइट पे जाने पे, ठीक है। तो उस समय हम क्या करेंगे, ये वाला यूज करेंगे, ये वाला यूज करेंगे, और स्मॉल हाइट्स के लिए हम ये वाला यूज करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगर हमें ये बोला जाए कि हाइट के साथ परसेंटेज चेंज कितना होगा, है ना, ग्रेविटी में, तो चूँकि अभी अभी आपने देखा g on height equals to एक फॉर्मूला हमने निकाला g into one minus two h by R, ऐसा। अगर बेटे आप इसको जी एच अपॉन जी कर लेते हो, इक्वल्स टू क्या बचेगा, one minus two h by R, इसको इधर और इसको इधर भेजो तो ये हो जाएगा one minus g on h by g equals to two h by R हो जाएगा। तो ये हो गया बेटा g minus g on height upon g equals to two h by R. तो जी माइनस जी एच क्या चीज है बेटा, जी क्या था सरफेस पर, जी एच क्या है हाइट पर। हमने क्या बोला, हाइट पे कम हो जाता है, तो ये चीज आपको क्या दे रहा है, percentage, sorry change in g दे रहा है, और ओरिजिनल जी नीचे है, इक्वल्स टू क्या आ रहा है, टू एच बाई are आ रहा है। अगर आप दोनों साइड हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हो तो क्या चीज हो जाएगा ये देखो, तो इसको क्या कहते हैं, change upon original into hundred, ये होता है, ये होता है परसेंटेज चेंज इन जी। कितना आया देखो, two h by R into hundred percent, ठीक है। इस तरीके से आप परसेंटेज चेंज निकाल सकते हो जी में। क्लियर, ओके। तो चलो ये हो गया विथ हाइट। अब हम बात करेंगे, इफेक्ट पढ़ रहे हैं। दूसरा इफेक्ट डेप्थ, डेप्थ का क्या इफेक्ट होता है, ठीक है, इसको देखते हैं। तो बेटा जब आप ये अर्थ है, इस अर्थ में सरफेस से जब आप नीचे जाते हो, ठीक है, जब आप सरफेस से नीचे जाते हो, मान लो इतना नीचे चले गए, कितना डेप्थ नीचे गए, डी डेप्थ नीचे गए, तो फिर आपका जी कितना हो जाएगा। तो g on depth equals to होता है g into one minus D by R. कितना होता है, g into one minus D by R. तो ये होता है डेप्थ के साथ ग्रेविटेशनल फील्ड का वेरिएशन। क्या दिख रहा है बेटा आपको, क्या दिख रहा है, क्या इफेक्ट दिख रहा है? डी बढ़ेगा बेटा तो ये वाला क्वांटिटी, ये वाला क्वांटिटी बड़ा हो जाएगा, ये वाला क्वांटिटी बड़ा हो जाएगा तो इतना बड़ा क्वांटिटी माइनस हो जाएगा, माइनस होने से क्या होता है, घट जाता है। तो जी ऑन डेप्थ भी क्या हो रहा है, घट रहा है। तो विथ डेप्थ भी क्या होता है, डिक्रीज होता है, डिक्रीजेस विथ डेप्थ। क्या इंपैक्ट हुआ कि डेप्थ के साथ भी डिक्रीज होता है, हाइट के साथ भी डिक्रीज होता है और डेप्थ के साथ भी डिक्रीज होता है, ठीक है। वहां पर क्या फॉर्मूला थे, दो थे, यहाँ पर क्या है, सिंगल ही फॉर्मूला मिला है, हर समय एक ही लगेगा। अब इसमें अगर हमें परसेंटेज चेंज निकालना है तो अगेन से आप क्या कर सकते हो बेटा, अगेन से आप क्या कर सकते हो, इसको इधर बुलाओ तो g on depth upon g equals to क्या बचेगा, one minus D by R बचेगा। अब आप इसको इस तरफ ले जाओ, है ना, तो क्या हो जाएगा, one minus g on depth upon g, sorry g on depth upon R हो जाएगा, इक्वल्स टू क्या बचा बेटा, डी बाय आर बचा, ठीक है, सॉरी ये जी है ना, स्मॉल जी, तो क्या हो जाएगा, g minus g on depth upon g equals to D by R, ठीक है। अब देखो बेटे, g minus g on depth क्या हो गया, चेंज इन जी हो गया, अपॉन नीचे क्या है, ओरिजिनल जी, और इधर क्या है, डेप्थ अपॉन रेडियस। अगर आप दोनों साइड हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हो तो क्या होगा बताओ, अब ये चीजें परसेंटेज में चेंज हो जाएगी, ठीक है। तो ये क्या हो गया, percentage change in g with depth, कितना आया बेटा, D by R into hundred. So this is the percentage of percentage change in g, okay, with depth. Clear. अब हम बात करेंगे और अदर फैक्टर्स की। तो तीसरा फैक्टर है shape of, shape of earth. अब सबको पता है कि जो अर्थ है ना, उसका शेप परफेक्ट स्फेयर नहीं है, है ना, परफेक्टली स्फेयर नहीं है, बल्कि क्या है वो इलिप्टिकल है, थोड़ा सा इस तरीके का है। तो इससे क्या होता है बेटा, इससे क्या होता है आपको पता है, यहाँ यहाँ क्या होता है, पोल्स होते हैं, नॉर्थ पोल, साउथ पोल, और ये क्या है, इक्वेटर है।
ये क्या चीज है, इक्वेटर है। तो ये वाला जो रेडियस है वो बड़ा होता है और ये वाला जो रेडियस है वो क्या होता है, छोटा होता है। हाँ ऑब्वियसली। तो इसको क्या बोल लेता हूं मैं, ये वाला आर इक्वेटर बोल लेता हूं, और ये जो डिस्टेंस है वो क्या बोलूंगा, आर पोल बोल लूंगा। तो अभी चूंकि आपने पढ़ा कि जी का फॉर्मूला क्या होता है, G capital M upon capital R square. तो यहाँ पर जो है पोल पर क्या हो जाएगा, आर पोल हो जाएगा, और G on equator G M upon R equator का स्क्वायर हो जाएगा। हम्म, पहला, दूसरा। अब अगर आपने इनको डिवाइड कर दिया तो ये और ये कैंसिल हो जाएंगे बेटे, G on pole upon G on equator क्या हो जाएगा, R E square upon R P square. Therefore अब देखो यहां से आपको समझ में आ रहा है कि आ, जो आर ई है वो बड़ा है आर पी से। जब आर ई बड़ा है आर पी से तो इसका जो रेशियो है वो हमेशा क्या होगा, वन से बड़ा होगा। इसका मतलब हुआ जी ऑन पोल जो है वो क्या है, बड़ा हो रहा है जी ऑन इक्वेटर से, है ना। तो पोल पर जी जो है वो मैक्सिमम होता है और इक्वेटर पे कम होता है। हम्म, G on pole, G pole is greater than G equator. Understood? तो इसका क्या मतलब हुआ बेटा, अगर मैं पोल से इक्वेटर की तरफ आऊंगा तो मेरा जी क्या होगा, घटेगा, और अगर मैं इक्वेटर से पोल की तरफ जाऊंगा तो मेरा जी क्या होगा, बढ़ेगा, है ना। तो अगर आपसे बोलता है कि मैं इधर से इधर जा रहा हूँ, मेरा क्या होगा, वजन, जी वगैरह, तो आप ये सब बता सकते हो, ठीक है। तो shape of, uh, shape of earth का भी क्या फैक्ट, uh, इफेक्ट था वो भी समझ में आ गया। ओके, अब बात करते हैं fourth factor due to Rotation of earth, rotation of earth on its own axis, अपनी एक्सिस पर इसका जो रोटेशन है उसकी वजह से क्या इफेक्ट होगा। तो देखो हमारा जो अर्थ है वो दो तरह का मोशन करता है, एक, एक जो है रोटेशनल मोशन और एक रिवॉल्यूशन। रोटेशन और रिवॉल्यूशन, ये दो तरह के मोश-, मोशन होते हैं, ठीक है। आ रही बात समझ में? रोटेशन का मतलब क्या, रिवॉल्यूशन का मतलब क्या है कि ये जो है हमारा अर्थ वो सन के चारों तरफ, अर्थ के चारों तरफ क्या होता है, वो रोटेट करता है, है ना। अर्थ के, सॉरी, सन के चारों तरफ रोटेट करता है, इसको कहते हैं रिवॉल्यूशन। साथ में अर्थ जो है वो अपनी ही एक्सिस पर रोटेट करता है, ठीक है, अपनी ही एक्सिस पर रोटेट करता है, ठीक है, ऐसे। तो इसको कहते हैं रोटेशनल मोशन। और जो रोटेशन की वजह से डे नाइट होता है, है ना, रोटेशन की वजह से क्या होता है, डे नाइट होता है। और रिवॉल्यूशन की वजह से क्या होता है, रिवॉल्यूशन की वजह से मौसम बदलते हैं, यानी सीजन्स बदलते हैं। चार जो सीजन होते हैं या साल बदलते हैं वो किसकी वजह से, रिवॉल्यूशन की वजह से। और डे नाइट होते हैं वो रोटेशन की वजह से, ठीक है। तो ऐसा हाल है। अब देखो बेटा, इसमें अपन क्या करते हैं कि अगर मान लो इसको हमने क्या बोला, इक्वेटर। अगर कोई ऑब्जेक्ट या कोई प्लेस यहाँ पर सिचुएटेड है तो इसकी अगर लोकेशन बतानी है आपको तो दो चीजें लगती है। उसमें से एक चीज है कि ये आप इसके सेंटर से इसको मिला दो, ठीक है, ऐसा। तो बेटा यहाँ पर एक इक्वेटर के साथ एंगल बनता हुआ दिख रहा है, ठीक है। ये जो इक्वेटर बन रहा है ना, इक्वेटर के साथ जो एंगल बन रहा है ना, इसको कहते हैं angle of latitude, angle of latitude, है ना। तो ये लैटिट्यूड लाइंस और क्या बोलते हैं लॉन्गिट्यूड लाइंस, है ना, लॉन्गिट्यूड एंड लैटिट्यूड के टर्म्स में किसी भी पॉइंट का जो है, अ, कोऑर्डिनेट बताया जाता है। और इससे आप क्या कर सकते हो, एग्जैक्टली किसी पॉइंट का लोकेशन पता कर सकते हो, बता सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर हमें जरूरत है एंगल ऑफ लैटिट्यूड की। अब लैटिट्यूड क्या है, तो अगर आपने, अ, एट नाइन टेंथ में ये पढ़ा है ज्योग्राफी वगैरह तो आप देखो हमारा जो अर्थ होता है वो इस तरीके के ऐसे ऐसे लाइंस में बटे होते हैं, ठीक है। ये वाले जो लाइंस होते हैं उसको लैटिट्यूड बोलते हैं और कुछ ऐसे सीधे सीधे होते हैं उनको हम लॉन्गिट्यूड कहते हैं। तो खड़े वाले को लॉन्गिट्यूड और लेटे वाले को लैटिट्यूड कहा जाता है, ठीक है। तो एंगल ऑफ़ लैटिट्यूड आपको समझ में आ गया होगा, है ना। तो ये हो गया एंगल ऑफ़ लैटिट्यूड। तो इस पे जो, इसके कारण जो इफ़ेक्ट होता है, जो जी इफ़ेक्टिव आता है हमारा जी नेट रोटेशन की वजह से, वो आता है G minus omega square R cos square lambda. This is the formula. ये जी कौन सा है? ये जी है पोल वाला, जी ऑन पोल। तो इस इक्वेशन में और बाकी सारी चीजें क्या हैं? तो जी हो गया इफ़ेक्टिव, ये वाला जी क्या हो गया? जी इफ़ेक्टिव। ये क्या है? जी पोल। और ओमेगा क्या है? एंगुलर वेलोसिटी जिसके साथ वो रोटेट हो रहा है। आर तो रेडियस ऑफ़ अर्थ है, और लेमडा क्या है? एंगल ऑफ़ लैटिट्यूड, है ना। ये सारी चीजें हमने बताई। तो आप देख रहे हो बेटा, है ना, वो घूमेगा, ओमेगा रहेगा उसके पास, तो ये वाला पार्ट क्या होगा? इसमें से माइनस होगा, तो जी क्या हो रहा है? घट रहा है, है ना। जी क्या हो रहा है? घट रहा है। अच्छे से समझ में आ रहा है? ओके। तो जी नेट इक्वल्स टू क्या होता है? G pole minus omega square R cos square lambda. Okay, ठीक। तो ये है सभी फैक्टर्स जिनके ऊपर आपका rotation sorry gravitational acceleration depend करता है। सारे फैक्टर्स हमने डिस्कस कर लिए। ओके बच्चों।